नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। दिवाली की रात पूजा अत्यंत फलदायी होता है, लेकिन सवाल यह है कि आप पूजा कैसे करें। या तो आप किसी पंडित या पुरोहित को बुलवा करके पूजा कर सकते हैं, अगर ये संभव नहीं है तो घर में आप खुद से भी पूजा कर सकते हैं। तो पूजा की जो सबसे आसान विधि है, ये विधि मैं आपको बताऊंगा। अगर आप इस विधि से पूजा कर लेते हैं दिवाली की रात, तो यकीन मानिए आपकी ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी नहीं रहे, नहीं रहेगी। इसके साथ साथ दिवाली की रात आप पूजा की चौकी को कैसे सजाएंगे, क्या है इसका तकनीक, क्या है खास तरीका, ये ये भी हम आपको बताएंगे। इसके साथ साथ माला माल करने वाले पांच अचूक उपाय भी हम आपको बताएंगे ताकि आपकी ज़िंदगी में धन की कमी नहीं रहेगी। दिवाली में लक्ष्मी पूजा का विशेष महत्व होता है। पूजा अगर शुभ मुहूर्त में की जाए तो फल कई गुना अधिक मिलता है। इस बार दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजा का मुहूर्त शाम के वक्त लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त है। छः बजकर के बयालीस मिनट से लेकर के रात आठ बजकर के ग्यारह मिनट तक पूजा का मुहूर्त है। अगर आप इस शुभ मुहूर्त में पूजा करते हैं, लक्ष्मी पूजा करते हैं दिवाली के दिन, तो आप यकीन मानिए पूजा का फल कई गुना अधिक मिलता है। इसके साथ साथ दिवाली के दिन प्रदोष काल में भी पूजा करना शुभ माना जाता है। प्रदोष काल का मतलब होता है सूर्यास्त के 45 मिनट पहले का समय और सूर्यास्त के 45 मिनट बाद का समय। तो प्रदोष काल इस बार दिवाली के दिन शाम पाँच बजकर के छत्तीस मिनट से शुरू होकर के रात आठ बजकर के ग्यारह मिनट तक चलेगा। मान्यता है प्रदोष काल में लक्ष्मी जी का पूजा करने से मनुष्य को कभी दरिद्रता का सामना नहीं करना पड़ता है। इसके साथ साथ लक्ष्मी पूजा का एक मध्यरात्रि का भी समय होता है, जिसे हम कहते हैं महानिशा काल पूजा मुहूर्त। तो ये जो मुहूर्त है ये रात में ग्यारह बज के अड़तीस मिनट से लेकर के रात को बारह बजकर के इकतीस मिनट तक है। तो अगर आप इस मध्यरात्रि में महानिशा काल में भी लक्ष्मी साधना करते हैं तो निश्चित रूप से लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनना ही बनना है। महालक्ष्मी पूजा में दिवाली के दिन जो पूजा सामग्री है ये चीज़ें आपको एकत्रित कर लेना चाहिए। घर में अगर आप चाहते हैं देवी का वास हो तो इस बार पूजा में ये सामग्री आप अवश्य रखें। सामग्री है, आप चाहे तो नोट डाउन भी कर सकते हैं। रौली, चावल, पान सुपारी, लौंग इलायची, धूप, कपूर, घी या तेल से भरे हुए दीपक, कलावा या मौली, नारियल, गंगा जल, गुड़, फल, फूल, मिठाई, दुर्वा, चंदन, घी, पंचामृत, मेवे, खील, इसके साथ साथ बतासे, चौकी कलश, फूलों की माला, शंख, लक्ष्मी एवं गणेश जी की मूर्ति, थाली, चांदी का सिक्का, ग्यारह या इक्कीस दीपे दीपक, इन चीज़ों को आप पूजा से पहले एकत्रित कर लें और पूजा स्थान पर रख लें।
अब जो पूजा की जो सबसे आसान विधि है, देखिए ये एक ऐसा विधि है जिस विधि से मैं भी पूजा करता हूँ। अगर आप इस विधि से पूजा कर लेते हैं दिवाली की रात, तो निश्चित रूप से आपको धन की प्राप्ति होना ही होना है, साथ में आपकी जो भी कामना है वो भी पूर्ण होगी। तो ये पूजा की विधि आप देख लीजिए, मैं धीरे धीरे आपको बता रहा हूँ, आप चाहे तो लिख भी सकते हैं। घर में शाम के समय पूजा घर में लक्ष्मी और गणेश जी की मूर्तियों को एक चौकी पर स्वास्तिक बना करके तथा चावल रख करके स्थापित करना चाहिए। गणेश जी के दाईं ओर लक्ष्मी जी को स्थापित करें। इसके बाद मूर्तियों के सामने बैठ करके हाथ में जल लेकर के शुद्धि मंत्र का उच्चारण करते हुए उसे मूर्ति पर, परिवार के सदस्यों पर और घर में छिड़कना चाहिए। इसके साथ साथ अब आपको ध्यान और संकल्प करना चाहिए। देखिए, अगर आप कोई पूजा करते हैं तो उसमें आपकी क्या कामना है, क्या इच्छा है, इसका एक संकल्प करना पड़ता है, तभी आपकी पूजा फलीभूत होती है, इसका फल मिलता है। तो इस पूरी प्रक्रिया के बाद मन को शांत करके आंखें बंद करें और माँ लक्ष्मी को मन ही मन प्रणाम करें। इसके बाद हाथ में जल लेकर पूजा का संकल्प करें। संकल्प के लिए हाथ में आप अक्षत, पुष्प और जल ले लीजिए, साथ में एक रुपया का भी सिक्का आप ले सकते हैं। अब इन सबको हाथ में लेकर के संकल्प करें। आप अपना नाम लेते हुए आप ये बोले, माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती और गणेश जी की पूजा मैं करने जा रहा हूँ, जिससे मुझे शास्त्र के अनुसार फल की प्राप्ति हो। तो आप ये संकल्प कर लें। इसके साथ साथ अब मूर्तियों के सामने एक जल से भरा हुआ कलश चावल के ऊपर रखना चाहिए। कलश पर मौली बांधकर ऊपर आम का पल्लव रखें, साथ में उसमें सुपारी, दूर्वा, अक्षत और सिक्का रखें। अब इस कलश पर एक नारियल रखें। नारियल लाल वस्त्र में इस प्रकार लपेटे कि उसका अग्रभाग दिखाई देते रहें। यह कलश वरुण देव का प्रतीक माना जाता है। अब सबसे पहले पंचदेव का आवाहन करें। पंचदेव में आते हैं भगवान गणेश, भगवान शिव, भगवान विष्णु, सूर्यदेव और माँ दुर्गा का आप आवाहन करें। एक बात का आप ध्यान रखें, लक्ष्मी पूजा से पहले आपको भगवान विष्णु की भी पूजा कर लेनी चाहिए, तभी आपको पूजा का फल मिलता है। क्योंकि भगवान विष्णु की अगर आप पूजा नहीं करेंगे तो माँ लक्ष्मी आप पर प्रसन्न नहीं होगी। इसके साथ आप देवी सरस्वती, भगवान विष्णु, माँ काली और कुबेर की भी पूजा करें। पूजा करते समय 11 या 21 छोटे सरसों के तेल का दीपक जलाएं और कलश के पास दो बड़े दीपक रखें, जिसमें एक घी का और दूसरा तिल तिल का दीपक होना चाहिए। घी का दीपक चौकी के बाईं ओर और तेल का जो तिल का तेल होता है उसका दीपक चौकी के दाईं ओर रखें। ये बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप घी का दीपक जलाते हैं तो आप ये ध्यान रखिए, जो चौकी सजाई है उसके बाईं तरफ आप घी का दीपक रखें और जो तिल का तेल का दीपक है उसको चौकी के दाईं तरफ रखें।
इसके बाद इत्र, फूल, अक्षत, जल और मिठाई अर्पित करें। अंत में गणेश जी और माता लक्ष्मी की आरती कपूर से करें और भोग लगाकर पूजा संपन्न करें। जलाए गए जो आपने दीपक जलाया है, ग्यारह या इक्कीस दीपक को घर के सभी दरवाजों के कोने छत पर रख दें तथा बड़े दीपक को रात भर पूजा स्थान पर ही जलने दें। अब है कि पूजा के क्रम में आपको कुछ मंत्र की भी जाप कर लेना चाहिए। अगर आप माँ लक्ष्मी की कृपा पाना चाहते हैं तो दिवाली पर माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए विशेष दिन होता है और इस दिन माँ लक्ष्मी के मंत्र का भी आपको जाप करना चाहिए। तो पूजा के समय आप, मैं जो दो मंत्र आपको बता रहा हूँ, इसमें से कोई एक मंत्र जो आपको अच्छा लगे, आसान लगे, इस मंत्र की आप जाप करें कम से कम एक से आठ बार। पहला मंत्र है ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालये प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्रीम ह्रीम श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का आप कम से कम एक सौ आठ बार जप करें। आप स्फटिक का माला ले लीजिए, नहीं तो आप कमल घट्टे की माला से भी इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। एक दूसरा मंत्र भी है, ये छोटा मंत्र है, आप इसका भी जाप कर सकते हैं, ओम श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का कम से कम आप एक सौ आठ बार जाप करें। अगर आप माता लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो इस दिन आप श्री सूक्त, लक्ष्मी सूक्त और kanak dhara strotra का भी पाठ करें। अगर आप कम से कम एक बार श्री सूक्त, kanak dhara strotra का पाठ कर लिया तो आप समझिए कि आपकी ज़िंदगी में कभी भी दरिद्रता नहीं आएगी। इसके बाद जब आप पूजा संपन्न कर लेते हैं, मंत्र जाप कर लेते हैं, तो आपको क्षमा प्रार्थना करना चाहिए। क्योंकि हम क्षमा प्रार्थना क्यों करते हैं? कभी-कभी पूजा जिस विधि से होनी चाहिए उस विधि से नहीं हो पाती है, कहीं ना कहीं कोई चूक हो जाती है, गलती हो जाती है। तो आपको माता से क्षमा प्रार्थना कर लेना है कि आपसे अगर कोई गलती हुई है पूजा में, या अधिक आपने कर दिया है, कम कर दिया है, तो उसमें आपको क्षमा मिल जाता है। तो पूजा पूर्ण होने के बाद माँ से जाने अनजाने में सभी भूलों के लिए क्षमा प्रार्थना करें। उन्हें कहें, माँ न मैं आवाहन करना जानता हूँ न विसर्जन करना, पूजा कर्म क्रम में भी मुझे नहीं जान, मैं नहीं जानता हूँ। हे परमेश्वरी मुझे क्षमा करो। मंत्र क्रिया और भक्ति से रहित जो कुछ पूजा मैंने की है, हे देवी वह मेरी पूजा संपूर्ण हो। यथासंभव प्राप्त उपचार वस्तुएं से जो मैंने पूजन किया है उससे आप भगवती श्री लक्ष्मी प्रसन्न हो। इस तरह से अगर आप बोल देते हैं पूजा के अंतिम में तो निश्चित रूप से आपकी पूजा फलीभूत होती है, क्योंकि पूजा में जो भी गलती होती है वो देवी आपको क्षमा कर देते हैं और आपको एक अच्छे कामना के लिए जो आप पूजा करते हैं वो भी आपकी पूर्ण होती है। देखिए, दिवाली पर माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है, लेकिन दिवाली की रात माँ काली की भी पूजा की जाती है। दिवाली की रात माँ काली की पूजा करना बहुत ही अत्यंत फलदायी होता है।
ऐसा मानते हैं राक्षसों का वध करने के बाद भी जब महाकाली का क्रोध कम नहीं हुआ तब भगवान शिव स्वयं उनके चरणों में लेट गए। भगवान शिव के शरीर का स्पर्श मात्र से ही देवी महाकाली का क्रोध समाप्त हो गया। इसी की याद में उनके शांत रूप लक्ष्मी की पूजा की शुरुआत हुई, जबकि इसी रात इनके रौद्र रूप काली की पूजा की भी शुरुआत का विधान है। दुष्टों और पापियों का संहार करने के लिए माता दुर्गा ने ही मां काली के रूप में अवतार लिया था। माना जाता है कि मां काली के पूजन से जीवन के सभी दुखों का अंत हो जाता है, शत्रुओं का नाश हो जाता है। कहा जाता है कि मां काली का पूजन करने से जन्म कुंडली में बैठे राहु और केतु भी शांत हो जाते हैं। तो अधिकतर जगह पर तंत्र साधना के लिए मां काली की उपासना की जाती है, लेकिन आप ध्यान रखें, मां काली की आप समान पूजा करें। तंत्र साधना आप किसी गुरु के संरक्षण में ही आपको करना चाहिए। आप उलुल जुलुल मंत्रों का जाप आप ना करें। जो मंत्र मैं आपको बता रहा हूँ माँ काली साधना के लिए, उसी मंत्र का आप जाप करें। दो तरीके से माँ काली की पूजा की जाती है, एक समान और दूसरा तंत्र पूजा। समान पूजा कोई भी कर सकता है, लेकिन जो तांत्रिक पूजा होती है वो आपको नहीं करनी चाहिए। आप चाहें तो किसी गुरु के संरक्षण में करना चाहिए, जैसा मैंने आपको पहले बताया। माता काली की समान पूजा में सर्वप्रथम स्नान करके साफ वस्त्र पहनकर मां काली की प्रतिमा स्थापित करें। फिर तस्वीर के सामने दीपक जलाएं। इसके बाद लाल गुड़हल के फूल को मां को अर्पित करना चाहिए। आप चाहे तो एक से आठ लाल गुड़हल के फूल ले आइए, उसको आप एक एक करके अर्पित करिए। इसके बाद जो navarn mantra है, ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय बिच्चे, इस मंत्र का कम से कम आपको एक से आठ बार जप करना चाहिए। इस मंत्र के जाप से जीवन की सभी समस्याएं दूर हो जाती है। काली पूजन में देवी माँ को खिचड़ी, खीर, तली हुई सब्जी का भोग लगाए जाते हैं। मान्यता है कि काली माँ को इस भोग से माँ प्रसन्न होकर सभी इच्छाएं पूर्ण करती है। तो अगर आप काली पूजा दिवाली की रात करना चाहते हैं तो इसका जो शुभ मुहूर्त है वो रात में ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट से लेकर के बारह बज कर के चालीस मिनट तक है। तो ये जो 52 मिनट्स का अवधि है, इसमें आप माँ काली का पूजन कर सकते हैं। अब है कि दिवाली की रात आप कुछ खास उपाय भी कर सकते हैं। अगर जेब में पैसा नहीं टिकता है तो क्या आपको करना चाहिए? तो दिवाली के दिन शाम के समय घर के ईशान कोण में गाय के घी का दीपक जलाएं। बत्ती में रुई के स्थान पर लाल रंग के धागे का उपयोग करें। साथ ही दिए में थोड़ी सी केसर भी डाल दें। लक्ष्मी जी आपके ऊपर प्रसन्न होगी, आपके जेब में पैसा टिकना भी शुरू हो जाएगा। दिवाली पर अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में बरकत हो, कभी-कभी आपके घर में बरकत नहीं होती है, पैसे नहीं आती, आमदनी नहीं होती है, तो दिवाली पर पीले कपड़े में पांच पीली कौड़ी और थोड़ी सी केसर चांदी के सिक्के के साथ बांधकर धन स्थान पर रखें। जहां आप पैसे रखते हो उसी जगह रखें। कुछ ही दिनों में इसका प्रभाव आपको दिखने लगेगा। इसके साथ साथ आमदनी बढ़ाने वाला उपाय। दिवाली के दिन तीन कुमारी कन्याओं को घर बुलाकर खीर खिलाएं तथा पीला वस्त्र एवं दक्षिणा देकर विदा करें। इससे भी मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है और आपकी आमदनी बढ़ने लगती है। इस दिन दान देने का विशेष महत्व है, इसलिए इस दिन जितना हो सके गरीबों को आप दान दें। सफ़ेद सफ़ेद रंग की वस्तु या कोई खाद्य पदार्थ का दान करें तो निश्चित रूप से ये आपके लिए अच्छा होगा। श्री यंत्र पर गाय के दूध से अभिषेक करें। श्री यंत्र को कमलघट्टे के साथ धन स्थान पर रखें, इससे धन लाभ होने लगेगा। इससे आपको जो आपका इन्वेस्टमेंट है उसके भी अच्छे रिजल्ट आपको मिलने लगेंगे। इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में अचानक धन की प्राप्ति हो तो दिवाली के दिन ये बहुत अचूक उपाय है, आप इसको कर लीजिए, आज की रात करना ही करना है। दिवाली के दिन काली मिर्च के पांच दाने अपने सिर पर से सात बार उसार करके चार दाने चारों दिशाओं में फेंक दें तथा पांचवें दाने को आकाश के ऊपर उछाल दें। ऐसा करने से एकाएक धन मिलने की योग बन जाते हैं। तो आप पांच दाने जो ले लीजिए काली मिर्च की, आप इसे उसार करके किसी ऐसे स्थान पर जाएं, चौराहे पर जाएं, इसे चारों दिशाओं में फेंक दें, एक आकाश की तरफ फेंक दे, निश्चित रूप से इससे आपको धन का लाभ मिलेगा। तो आज मैंने आपको बताया कि पूजा का जो सबसे आसान विधि है, किस आसान विधि से आप अपने घर में पूजा कर सकते हैं। साथ में दिवाली के दिन माँ काली की भी पूजा की जाती है। पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है मैंने आपको बताया। इसके साथ साथ पांच अचूक उपाय मैंने आपको बताएं। इस उपाय को कर करके आप धन की प्राप्ति कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन चीज़ों को अपनाकर अपनी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। धन्यवाद।